ऐसा लगता है कि सिराट अपना आधार एक बालिका छात्रावास में स्थानांतरित कर देगा क्योंकि कार्तिक नहीं चाहता कि सिरत कैराव के साथ किसी भी समय तक रहे क्योंकि उसके लिए सच्चाई को संभालना मुश्किल हो सकता है। उसने महसूस किया कि उससे दूर रहने से उसे अपने बारे में भूलने या उससे दूर होने में मदद मिल सकती है, लेकिन फिर उसे याद आया कि काराव के पास एक स्कूल प्रोजेक्ट था जिसमें पेड़ लगाना भी शामिल था। वो इसके साथ मदद करने के लिए रिजॉर्ट में वापस आती है और कार्तिक, कैरावत और सीरत तीनों एक साथ एक पेड़ लगाते हैं। गोयनका भी इस अच्छी पहल का हिस्सा बनते हैं और वे एक साथ एक मजेदार, खुशहाल समय साझा करते हैं।